Hello students, R P public Jogither के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। और इस चैनल के माध्यम से मैं आज आपको फिजिक्स के फर्स्ट चैप्टर के न्यूमेरिकल करा रहा हूँ। देखिए, दो न्यूमेरिकल करा रहा हूँ। इन दोनों न्यूमेरिकल को देखिए। लिखा है पहला न्यूमेरिकल, दो आवेश दो गुणा दस की घात माइनस सात कूलाम तथा तीन गुणा दस की घात माइनस सात कूलाम के एक दूसरे से तीस सेंटीमीटर दूरी पर रखे हैं, इनके मध्य लगने वाला बल ज्ञात कीजिए। इन दोनों के बीच लगने वाला बल बताना है। तो सबसे पहला क्वेश्चन हल कर रहे हैं, सॉल्व कर रहे हैं। क्वेश्चन फर्स्ट क्या है, दो आवेश। तो सबसे पहला आवेश है Q1। Q1 को हम लिख देते हैं दो गुणा दस की घात माइनस सात कूलाम। Q2 को हम लिख देते हैं तीन गुणा दस की घात माइनस सात कूलाम और इनके बीच की दूरी को लिख देते हैं तीस सेंटीमीटर। इसे हम मीटर में कन्वर्ट कर देंगे तो ये हो जाएगा तीस बटे सौ, यानी कि ये हो जाएगा जीरो से जीरो कट गया, पॉइंट तीन मीटर हो जाएगा। अब हम फार्मूला लगाएंगे कूलाम का नियम। कूलाम के नियम से कूलाम का नियम क्या कहता है, F बराबर K Q1 Q2 बटे आर स्क्वायर। F ऐसे ही रहा, K का मान रख देंगे नौ गुणा दस की घात नौ होता है, Q1 का मान है दो गुणा दस की घात सात, Q2 का मान है तीन गुणा दस की घात माइनस सात, बीच की दूरी पॉइंट तीन है तो पॉइंट तीन को स्क्वायर करेंगे तो कितनी बार लिखेंगे, दो बार लिखेंगे। यहाँ से इसको बढ़ाया, यहाँ से पॉइंट हटाया, यहाँ से हटाया, दो जीरो बढ़ा लिए। अब हमारे पास कितना आ गया, नौ गुणा दस की घात नौ आ गया, दो तिया छः हो गया, दस की घात सात और सात चौदह हो गई, चौदह में ये दो प्लस के जुड़ गए, नीचे भी हमारे पास तीन तिया नौ हो गया, इस वाले नौ से ये वाला नौ कट गया। तो F बराबर हमारे पास आया, F बराबर आया छः, छः बचा, बारह बची यहाँ दस की घात माइनस बारह और ये नौ इसमें जुड़ गई, तो ये F बराबर आ गया छः गुणा दस की घात माइनस तीन न्यूटन। ये आंसर हो गया। इसी प्रकार से हम दूसरा क्वेश्चन कर रहे हैं, दो आवेश जिनके मान पॉइंट चार पॉइंट आठ माइक्रोकूलाम वायुयुक्त माध्यम में रखे हैं, इनके मध्य लगने वाला बल दे रखा है, दोनों आवेशों के बीच की दूरी पूछ रहा है। इसमें बल पूछ रहा था, इसमें दूरी पूछ रहा है। माने इसमें बल पूछ रहा था क्योंकि दूरी दे रहा था, अब इसमें बल दे रहा है दूरी नहीं दे रहा है, तो इसका मतलब दूरी निकालनी है। तो अब हम दूसरे क्वेश्चन को हल करते हैं।
क्वेश्चन टू को सॉल्व कर रहे हैं, ध्यान से देखेंगे। दो आवेश, पहला आवेश है Q1, Q1 बराबर है पॉइंट चार माइक्रोकूलाम। माइक्रोकूलाम को बदलते कैसे हैं, दस की घात माइनस छः लगाते हैं तब ये कूलाम बन जाता है। इसी प्रकार Q2 है आठ माइक्रोकूलाम, तो लिखेंगे Q2 बराबर पॉइंट आठ माइक्रोकूलाम। इसे भी बदलेंगे तो इसे कैसे बदलेंगे, पॉइंट आठ गुणा दस की घात माइनस छः लगाएंगे तो ये भी कूलाम बन जाएगा। सबसे पहला काम, जब सवाल में कूलाम दिया हो तो नहीं बदलते हैं, जैसे इसमें नहीं बदला था, इसमें माइक्रो वर्ड है तो माइक्रो हटाने के लिए हमें दस की घात माइनस छः लगाना होता है। एफ बल का मान कितना दे रखा है, बल दे रखा है हमारे पास पॉइंट टू न्यूटन। सबसे पहले लिख लेंगे इसको, फार्मूला लगाएंगे, एफ बराबर होता है के क्यू वन क्यू टू बटे आर स्क्वायर। आर स्क्वायर निकालना है तो आर स्क्वायर बराबर हो जाएगा के क्यू वन क्यू टू बटे एफ, स्थान बदल दिए, ये इधर ले आए और ये इधर ले आए। इस फार्मूले से एक नया फार्मूला बना लिया। इसका मान होता है नौ गुणा दस की घात नौ, क्यू वन का मान है पॉइंट चार गुणा दस की घात माइनस छः, क्यू टू का मान है पॉइंट आठ गुणा दस की घात माइनस छः और एफ का मान है पॉइंट टू न्यूटन। ये आर स्क्वायर के बराबर चल रहा है। कैसे हल करें, सबसे पहला इस पॉइंट से इस पॉइंट को हटा दो, यहां से पॉइंट हटाओ और यहां पर एक दस बढ़ा लो, सबसे पहला काम। अब इसे हल करो, कैसे हल करोगे देखो, ये हो गए आठ चौक बत्तीस और हो गए नौ, तो नौ गुणा बत्तीस बटे में है दो, आठ चौक बत्तीस गुणा नौ बटे दो। अब हमारे पास कितनी घात हो गई, छः छः बारह घात हो गई, बारह घात हो गई तो हम लिखेंगे दस की घात बारह, बारह और एक ये आ रही तो तेरह हो गई, तेरह घात हमने लिख दी, <clears throat> बटे में कुछ नहीं है, तेरह घात लिख दी और ये नौ प्लस के कर दिए इसमें, तो हमारे पास घात बची चार, दस की घात माइनस चार, दो से काट दिया दो सोलह, सोलह नेमा गुणा कर दी एक सौ चवालीस हो गया। आर स्क्वायर हमारे पास चल रहा है, आर पे से स्क्वायर हटाया तो इस पर चढ़ाएंगे रूट, रूट चढ़ाया, इसका बारह होता है, इसका दस की घात माइनस दो होता है, क्योंकि चार है तो इसका आधा दो घात आएगी माइनस की। ये आंसर हमारा आया मीटर में। हमने इस दस की घात माइनस दो को इसके नीचे ले गए तो आर बराबर हो गया हमारा बारह बटे बारह बटे दस की घात दो को सौ लिख सकते हैं, ये मीटर में आ गया। हमने इसे सेंटीमीटर बनाया, सेंटीमीटर बनाने के लिए सौ से गुणा करेंगे, सौ से गुणा करिए सौ कट गया, तो आंसर हमारा आया बारह सेंटीमीटर। तो ये दोनों आवेशों के बीच की दूरी हो गई। देखिए स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चेक कीजिए कि के ई स्क्वायर और G M E M P विमाहीन है, माने इसकी कोई डायमेंशन नहीं है और टेबल से सभी मान लेकर, ये टेबल है, सभी मान लेकर के ई स्क्वायर और G M E M P का मान ज्ञात करो। इतना काम हमें करना है। तो सबसे पहले हमने क्या किया, <laughs> सबसे पहले हमने इसको विमाहीन चेक करना है। तो कैसे चेक करेंगे विमाहीन है भाई, हमें तो ये चेक करना है विमाहीन है। तो सबसे पहले इसे उतारते हैं, इसमें दो फार्मूले लगे हैं। पहले इसे उतार लो के ई स्क्वायर बटे G M E M P. अब देखो समझने वाली चीज़ क्या है, इसमें ध्यान देने की चीज़ है कि जी क्या चीज़ है और के क्या चीज़ है। तो देखो के तो आया है कूलाम के नियम से, कूलाम का सूत्र देखो, कूलाम का सूत्र देखिए, कूलाम का क्या सूत्र है, कूलाम का सूत्र है एफ बराबर के क्यू वन क्यू टू बटे आर स्क्वायर. इससे ही तो आया है के। तो के को, के की यूनिट निकालें तो क्या यूनिट आएगी के की, तो के बराबर आएगा, के बराबर आएगा एफ आर स्क्वायर बटे क्यू वन क्यू टू। अगर मैं विमा की बात करूं तो इसकी विमा तो न्यूटन है और इसकी विमा है मीटर स्क्वायर और इसकी विमा है कूलाम, कूलाम तो कूलाम स्क्वायर है। तो के की विमा मुझे पता चल गई। दूसरा फिर मुझे जरूरत है जी की विमा की, तो जी की विमा क्या है, जी की विमा ये लिखिए न्यूटन मीटर स्क्वायर बटे के जी स्क्वायर। तो मैंने लिख दिया, ये किससे आया है, इसके लिए भी हम फोर्स लिख देते हैं बल। ये आया है बराबर G M one M two बटे आर स्क्वायर से आया है। जी की यूनिट निकाल लो यहाँ से, तो आ जाएगा एफ आर स्क्वायर बटे एम वन एम टू। अब जी ऐसे ही रहा, एफ का मान काय में नापोगे न्यूटन में, आर का मान काय में नापोगे मीटर स्क्वायर में, और ये केजी केजी में दो बार नपेगा तो केजी केजी हो जाएगा, इसका मतलब केजी स्क्वायर हो जाएगा। तो यानी कि एफ और के की, जी और के की यूनिट जो हमें परेशान कर रही थी वो हमें यूनिट मिल गई। अब हम यहाँ रखते हैं, तो हमें निकालना है K E square upon G M E और एम पी। रखते हैं मान जी के का, के की विमा क्या है, के की विमा है न्यूटन मीटर स्क्वायर बटे coulomb square, newton metre square बटे कूलाम स्क्वायर इंटू ये ई है, आवेश है, दो बार नापा गया है, ये भी कूलाम में होगा। जी, जी की विमा क्या है, एफ आर स्क्वायर, जी की विमा है न्यूटन मीटर स्क्वायर, तो यहाँ रख देंगे न्यूटन मीटर स्क्वायर बटे के जी स्क्वायर, के जी गुणा हो गई। फिर ये के जी में है, ये भी के जी में नपा है तो के जी दो बार आएगा, कूलाम स्क्वायर से कूलाम स्क्वायर कट गया, केजी से केजी कट गया, हमारे पास क्या बचा? न्यूटन मीटर स्क्वायर। ये नीचे भी न्यूटन मीटर स्क्वायर बचा, ये भी कैंसिल आउट हो गए, तो इसका मतलब क्या है? विमाहीन है भाई, कुछ बीमा बची नहीं, न्यूटन से न्यूटन कट गया, तो इसका मतलब क्या हुआ? विमाहीन। तो हमने सिद्ध कर दिया कि ये इसकी जो यूनिट है वो विमाहीन है, माने इसकी कोई यूनिट नहीं है। क्यों नहीं है? या यूं कहें ऊपर की यूनिट और नीचे की यूनिट बराबर होने की वजह से सब कैंसिल हो गया, विमाहीन आया। अब साथ में हमें इसका मान भी बताना है भाई, एक तो हमें दो काम करने थे, विमाहीन ये सिद्ध करना था, एक क्वेश्चन तो यहाँ था और एक क्वेश्चन इसकी वैल्यू भी बतानी है, तो अब फिर से एक क्वेश्चन शुरू हो गया यही वाला। तो इसकी वैल्यू कैसे बताएंगे? सारे मान टेबल से लेकर रखेंगे। तो हमने सबसे पहले क्या लिखा, सबसे पहले इसे लिख लिया के ई स्क्वायर बटे G M E M P. ये इलेक्ट्रॉन का चार्ज है, इसी में प्रोटॉन का चार्ज है, ये इलेक्ट्रॉन का मास है, ये प्रोटॉन का मास है। अब के, के का मान तो हमें याद है नौ गुणा दस की घात नौ है। इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना होता है? वन पॉइंट सिक्स गुणा दस की घात माइनस उन्नीस। कितनी बार लिखो, लिखोगे? दो बार। इसी प्रकार से जी का मान सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन दस की घात माइनस ग्यारह, एम ई का मान, एम ई का मान है नाइन पॉइंट वन दस की घात माइनस इकतीस, और एम पी का मान है सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन या सिक्स सिक्स लिख दो दस की घात माइनस सत्ताईस। सिक्स सेवन भी होता है, सिक्स सिक्स मैंने इसलिए लिखा क्योंकि टेबल में सिक्स सिक्स लिया है मैंने। एम पी का मान one point six six, one point six six ले लिया हमने। अब इसे सॉल्व करेंगे, कैसे सॉल्व करेंगे? इसको सॉल्व किया हमने, सोलह सोलह की गुणा कर ली, दो सौ छप्पन हो गया, टू पॉइंट फाइव सिक्स हो गया, गुणा नौ हो गया, उन्नीस दूनी अड़तीस हो गई दस की घात, सोलह सोलह दो सौ छप्पन, और हमारा हो गया दो सौ छप्पन ही आ गया, उन्नीस दूनी अड़तीस हो गई दस की घात, तो अड़तीस ये हो गई, अड़तीस में नौ जुड़ गए प्लस हैं, इकतीस ऊपर जाके प्लस हो गए, सत्ताईस भी प्लस हो गए, नीचे हमारे पास क्या बचा? नाइन पॉइंट वन बचा, वन पॉइंट सिक्स सिक्स बचा, दोनों उतार लिए सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन बचा, इतना सब बचा हमारे पास। सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन भी आ गया, नाइन पॉइंट वन आ गया और वन पॉइंट सिक्स सेवन आ गया, और क्या आ गया हमारे पास? नाइन पॉइंट, ये ऊपर सोलह सोलह दो सौ छप्पन हो गए और नौ आ गया, इतना आ गया। अब अपने घातों को एडजस्ट कर लिया। घात कैसे एडजस्ट करेंगे? लगभग लगभग ये तो कट ही जाएंगी। देखिए पॉइंट भी हटा सकते हैं यहाँ से, हमने सबको पहले जोड़ा, पहले प्लस वाली घातों को जोड़ा, सत्ताईस प्लस हो गए, इकतीस प्लस हो गए, उन्नीस दूनी अड़तीस माइनस के ही रहे, नौ प्लस के हैं, सबको जोड़ लिया, सत्ताईस इकतीस नौ, ये हो गया चालीस, चालीस हो गए, चालीस पचास साठ सड़सठ हो गए, सिक्सटी सेवन हो गए। सिक्सटी सेवन में से अड़तीस घटाएंगे कितने बचेंगे, ये हमारे पास बचे सत्रह, सत्रह में से आठ गए नौ, हमारे पास बचे चार, यहाँ बचे पाँच, पाँच में से तीन गए दो बचे, पाँच में से तीन गए दो बच गए, उनतीस घात आई। फिर से चेक कर लो, ग्यारह और रह गई है अभी, सत्ताईस लिख दी, नौ लिख दी, ग्यारह रह गई है। अब ग्यारह और जुड़ जाएगी इसमें जाके, भाई ग्यारह और ऐड हो जाएगी तो ग्यारह और ऐड हो जाएगी तो कितनी हो जाएगी, ग्यारह जोड़ दो तो ये हो जाएगी तीस, चालीस, चालीस घात हो जाएगी। तो यानी टोटल घात चालीस हो गई, ये ग्यारह और लिख दो यहाँ, तो चालीस घात हो गई हमारे पास, बची कितनी चालीस। तो हमने क्या लिखा, दस की घात चालीस लिख दिया। और हमारे पास आ गया पॉइंट से पॉइंट हमने हटा दिए, यहाँ पर भी दो के बाद, यहाँ पर भी दो के बाद, तो हमारे पास बचा दो सौ छप्पन गुणा नौ बचा, और हमारे पास बचा nine point one, six point six seven बचा, six point six seven, one point six six, और हमारे पास बचा नाइन पॉइंट वन। अब हमने इसको सॉल्व किया तो आएगा दो पॉइंट तीन लगभग, ये आ जाएगा दस की घात चालीस है, एडजस्ट करेंगे तो आ जाएगा थर्टी नाइन। तो ये लगभग आ रहा है हमारा इतना मान, यही इसका मान है। ये स्टूडेंट्स फिजिक्स के उन्हीं सवालों के आगे और हमने क्वेश्चन लिखे हैं, इनको हल करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, तो क्वेश्चन नंबर फोर यहाँ से ध्यान दें, यहाँ सॉल्व कर रहे हैं इसे। क्या है देखें, चार आवेश हैं वर्ग के कॉर्नर पर रखे हैं। तो सबसे पहले क्या करा हमने, स्क्वायर बना लिया, वर्ग के कॉर्नर पर रखे हैं तो हमने स्क्वायर बना लिया। ये स्क्वायर है, इसका ए कॉर्नर ये है, बी कॉर्नर ये है, सी कॉर्नर ये है, डी कॉर्नर ये है। इसके विकर्ण बना दिए। विकर्ण इसलिए बनाया क्योंकि ताकि सेंटर मिल जाए, क्योंकि वो कह रहा है ना सेंटर पे एक आवेश रखा है, तो हमने क्या करा, इसके कॉर्नर को मिला दिया और इसके कॉर्नर ये मिला दिए, विकर्ण बन गए ये। और इनके कॉर्नर पे क्या, यहाँ सेंटर पे क्या रखा है, एक चार्ज रखा है और कॉर्नर पे भी रखा है, तो हमने चार कॉर्नर शो कर दिए। तो पहले कॉर्नर पे कितना है, दो माइक्रोकूलाम है, दूसरे पे है माइनस पाँच माइक्रोकूलाम, तीसरे पे फिर से दो माइक्रोकूलाम है, इस पे फिर से माइनस पाँच माइक्रोकूलाम है, और यहाँ पर जो रखा है वो एक माइक्रोकूलाम का है, एक माइक्रोकूलाम। अब देखिए यहाँ पर अब कह रहा है वो सेंटर पर लग, जो चार्ज रखा है उस पर नेट फोर्स बताओ। तो नेट फोर्स, फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी है, तो जाहिर है उसमें डायरेक्शन होगा। तो देखो कैसे ये, ये क्या करेगा, इसको रिपेल करेगा, ये प्लस टू वाला चार्ज इसको रिपेल करेगा वन वाले को, तो ये इधर को चल देगा, फिर ये वाला इसे रिपेल करेगा तो ये इधर को चल देगा, तो इसका मतलब बराबर होने की वजह से ही फोर्स कैंसिल हो जाएंगे। इसी प्रकार से क्या करेगा, ये जो पाँच माइक्रोकूलाम का ये अट्रैक्ट करेगा, क्योंकि निगेटिव है और ये पॉजिटिव है तो ये अट्रैक्ट करेगा। जब ये अट्रैक्ट करेगा तो साथ में ये भी अट्रैक्ट करेगा, तो ये इधर को जाना चाहेगा, फिर ये इधर को जाना चाहेगा, तो यानी ये भी फोर्स बराबर हो, अपोजिट होने की वजह से कैंसिल हो जाएंगे। तो हम चारों फोर्स निकालते हैं। सबसे पहले ये फोर्स निकालते हैं एफ वन, इसका हमने नाम रख दिया एफ वन, इसका नाम रख दिया एफ टू। यहाँ पर लगने वाली फोर्स हमने एफ वन कह दी, यहाँ पर लगने वाली फोर्स को एफ टू कह दिया, इसे एफ थ्री कह दिया, इसे एफ फोर कह दिया। चारों फोर्स निकालते हैं। अब देखो सबसे पहले एफ वन निकालना है, तो एफ वन कैसे निकालेंगे, एफ वन बराबर होगा के क्यू वन क्यू टू, तो यानी कि दो माइक्रोकूलाम है तो यहाँ लिख देंगे दो माइक्रोकूलाम है तो दस की घात माइनस छः, फिर दूसरा है एक, तो एक गुणा दस की घात माइनस छः बटे दूरी, दूरी कितनी हो जाएगी, टोटल दस है, सब साइड है दस है, ये दस सेंटीमीटर की साइड है, देखो चार आवे दस सेंटीमीटर हो जाए तो ये दस हो गई, ये भी दस हो गई, ये भी दस हो गई, ये भी दस हो गई सेंटीमीटर में। एक सूत्र होता है कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर। कर्ण निकालना है, ये दस हो गया, दस का स्क्वायर, ये भी दस हो गया, दस का स्क्वायर, ये हो गया आपका सौ, सौ दो सौ हो गया। दो सौ को कैसे लिख सकते हो, दो सौ को लिख सकते हो, दो सौ को लिख सकते हो दो गुणा सौ, स्क्वायर हटाओगे इस पर रूट लगाओगे तो सौ का फिर से दस आ जाएगा, दस रूट दो आ गया। अब ये पूरा विकर्ण दस रूट दो का है तो इतना कितना होगा, पाँच रूट दो। इसका मतलब अगर मुझे निकालना हो, यहाँ मैं ओ मानूं तो मुझे ओ ए निकालना हो तो कितना आएगा, ओ ए आ जाएगा फाइव रूट टू। तो इसी प्रकार से ओ बी इतना आएगा, ओ सी सब बराबर होंगे, तो इसका मतलब ये एक साइड आ गई तो सभी इसके बराबर होंगे। इसका स्क्वायर करना है तो हम लिखेंगे फाइव रूट टू का स्क्वायर, तो इसका स्क्वायर करोगे तो आएगा ऊपर क्या आएगा, दो एकम दो और दस की घात बारह, और नीचे आ जाएगा पचम पच्चीस और पच्चीस दूनी पचास, पचास आ गया। क्यों आया पचास, देखिए इसका स्क्वायर करेंगे ना, नीचे स्क्वायर होता है तो जब इसका स्क्वायर करेंगे तो ये पच्चीस हो जाएगा, इसका स्क्वायर करेंगे तो इसका स्क्वायर नहीं होगा, तो पच्चीस दूनी पचास आई। अच्छा इसे एफ वन कह दिया हमने। अब इसका डायरेक्शन क्या होगा, इसका डायरेक्शन होगा ओ से ए की ओर, ओ से ए की ओर, डायरेक्शन को लिख दिया ओ से ए की ओर, ओ से ए की ओर, ए की ओर, ये आ गया। यहां पे भी लिखेंगे ओ से ए की ओर, माने डायरेक्शन क्या आएगा, ओ से ए की ओर।
ये हमने लिख दिया। अब जरा सोच के देखो, दूसरा निकालने की जरूरत नहीं है, इसका आएगा ओ से सी की ओर, क्योंकि बराबर है ना भाई, ये टू वन और ये भी टू वन, तो एफ टू भी इतना ही आ जाएगा। तो एफ टू यही लिख दो सेम, एफ टू लिख दो के गुणा दो गुणा दस की घात माइनस बारह पचास, और क्या लिखोगे इसमें, ओ से सी की ओर, ये आ गया। इसी प्रकार एफ थ्री निकालोगे, एफ थ्री निकालोगे तो क्या आएगा, एफ थ्री निकाल लो, एफ थ्री आएगा के क्यू वन, एक पाँच आएगा, एक गुणा एक गुणा दस की घात माइनस छः, पाँच गुणा दस की घात माइनस छः, डिस्टेंस वही हो जाएगी पचास, तो ये हो जाएगा पाँच एकम पाँच यानी फाइव के दस की घात माइनस बारह बटे पचास। डायरेक्शन क्या आएगी, ओ से बी की ओर, ओ से बी की ओर। ऐसे ही एफ फोर निकाल लो, तो एफ फोर भी यही आएगा, डायरेक्शन बदल जाएगी, डायरेक्शन क्या आएगी, ओ से डी की ओर। तो डायरेक्शन अपोजिट होने के कारण नेट फोर्स क्या आया, एफ नेट क्या आया, एफ नेट सब कैंसिल हो जाएंगे, क्योंकि अगर इसे पॉजिटिव लोगे तो ये नेगेटिव, तो इसका मतलब इसे पॉजिटिव मान लेते हैं, एफ वन को पॉजिटिव लेते हैं, तो एफ टू को निगेटिव लेना होगा, एफ टू को निगेटिव लेना होगा, एफ टू निगेटिव लोगे, फिर इसी प्रकार से क्या करोगे, एफ थ्री को पॉजिटिव लोगे तो एफ फोर को निगेटिव लोगे। अब क्या हुआ, ये बराबर और बराबर है, अपोजिट है, कैंसिल हो गया, ये बराबर अपोजिट कैंसिल हो गया, तो क्या आया, जीरो आया। तो इसीलिए एफ नेट जीरो आया। इसका मतलब ये हुआ कि जो सेंटर पर रखा चार्ज है वो किसी प्रकार के फोर्स को फील नहीं करेगा। क्वेश्चन नंबर फाइव करते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव देखें सभी स्टूडेंट्स। क्वेश्चन नंबर फाइव में तीन और तीन माइक्रोकूलाम के चार्ज रखे हैं, तो तीन तीन माइक्रोकूलाम बना लेंगे। ये है हमारा तीन माइक्रोकूलाम, ये भी तीन माइक्रोकूलाम, ये नेगेटिव ये पॉजिटिव, एक दूसरे से बीस सेंटीमीटर दूर रखे हैं, टोटल दूरी बीस है तो इसका हाफ ले लेंगे तो ये हो जाएगी दस और ये भी हो जाएगी दस, टोटल है बीस, तो दस दस में दो भागों में बांट लिया। अब इसकी वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, इसकी वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो इसी की तरफ होगा, और इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो दूर को होगा, पॉजिटिव है ये, तो इसके इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन ये आ गया और इसके इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन ये आ गया, तो दोनों एक ही डायरेक्शन मारा है, यानी दोनों इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ ऐड हो जाएंगी। तो अगर मैं कहूँ इसको ई वन कहूँ और इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड को ई टू कहूँ, तो यहाँ पर दो इलेक्ट्रिक फील्ड बनेंगी, ई वन और ई टू, और दोनों ऐड हो जाएंगी, तो टोटल इलेक्ट्रिक फील्ड आ जाएगी। तो सबसे पहले मैंने क्या लिखा, मैंने दोनों इलेक्ट्रिक फील्ड को निकाल लिया। तो दोनों इलेक्ट्रिक फील्ड ई बराबर कैसे निकालूंगा मैं, तो ई बराबर मेरे पास आ जाएगा E one plus E two.
तो ई वन क्या आ जाएगा, के क्यू, तो के क्यू, क्यू, क्यू का मान कितना है, तीन गुणा दस की घात माइनस छः, आर, आर कितना है, दस सेंटीमीटर है, दस सेंटीमीटर को मीटर में बदलेंगे पॉइंट वन हो जाएगा, दो बार लिखेंगे। इसी प्रकार से ये हो जाएगा के तीन गुणा दस की घात माइनस छः, डिस्टेंस ये भी कितनी हो जाएगी, पॉइंट वन, पॉइंट वन, तो ये हमारे पास कितना हो जाएगा, थ्री के, और हो जाएगा ये दो घात ऊपर जाएगी, यहाँ से दो घात ऊपर जाएगी तो दस की घात कितनी बचेगी, चार बचेगी। कितनी बचेगी, चार, छः में से चार, तो चार बची, तो हम यहाँ लिख देंगे दस की घात माइनस चार, पॉइंट हटाएंगे तो दस सौ आ जाएंगे, तो दस की घात माइनस चार, बटे में कुछ नहीं बचा, ऐसे ही यहाँ पर भी कुछ नहीं बचा, एक एक लिख, लिख सकते हो गुणा करके, ऐसे ही ये हो जाएगा थ्री के दस की घात माइनस चार, ये हो जाएगा थ्री के और थ्री के ये हैं तो ये हो जाएंगे आपके डबल हो जाएंगे, दो से गुणा कर दो तो सिक्स के हो जाएंगे और दस की घात हो जाएंगे माइनस चार, सिक्स ऐसी रहा। के का मान कितना होता है, के का मान होता है दस की घात नौ गुणा नौ, नौ गुणा दस की घात नौ, दस की घात माइनस चार, तो हो जाएगा नौ छक चौवन और दस की घात हो जाएगा आपका तीन। तो ये हमारे पास आया न्यूटन बटे कूलाम, इलेक्ट्रिक फील्ड आ गई नेट, ये नेट इलेक्ट्रिक फील्ड आ गई। अब इसके बाद क्या कह रहा है वो, इसके बाद कुछ कह रहा है वो, देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है दोनों आवेशों को मिलाने वाली रेखा के मध्य में नेट इलेक्ट्रिक फील्ड बताओ तथा यदि मध्य में इतने कूलाम का कोई आवेश रख दिया जाए तो वो कितना फोर्स फील करेगा। तो हम निकालेंगे फोर्स, तो एफ बराबर होता है क्यू ई, एफ बराबर फार्मूला होता है क्यू ई, क्यू ई। तो क्यू उसका, उसके ऊपर चार्ज कितना है, चार्ज है हमारे पास डेढ़ गुणा दस की घात माइनस नौ, तो हमने यहाँ रख दिया डेढ़ गुणा वन पॉइंट फाइव गुणा दस की घात माइनस नौ, और हमारे पास जो फील्ड है वो है पाँच चार दस की घात तीन। हमने गुणा कर ली तो पंद्रह चौका साठ, जीरो आया, हासिल लगे छः, पंद्रह पंजा पिछहत्तर, पिछहत्तर छः इक्यासी हो गए। पॉइंट से ये हट गया, पॉइंट माना नहीं जाएगा क्योंकि एक के बाद पॉइंट लग जाए तो एट्टी वन आ गए। दस की घात कितनी हो गई, दस की घात तीन है, नौ, नौ में से तीन गई तो छः बची, तो यानी कि एफ बराबर हमारे पास आ गया इतने न्यूटन। तो ये आंसर हो गया। थैंक यू स्टूडेंट्स, आप समझ गए होंगे, क्वेश्चन रिवाइज करेंगे समझ में आएगा।